नमस्कार श्रोताओं, हम सभी के मन में कभी न कभी ये सवाल आता होगा कि आखिर सही पोषण क्या है? हम ऐसा क्या खाएँ जिससे हमारा शरीर, तन, मन हम सब प्रकार से प्रसन्न रहें। तो आज इसी मुद्दे पर पोषण सप्ताह के अंतर्गत बातचीत करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है डॉ.आर.एस.जयंत साहब को, जो शिशु रोग विशेषज्ञ हैं जिला चिकित्सालय सागर में। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you. और सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार हाथ जोड़ करके।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम यही जानना चाहेंगे कि सही पोषण क्या है?
सही पोषण ये है कि हमारा शरीर, मन और हमारे शरीर के हर अंग सही तरीके से काम करते रहें, ऐसा उनको खान पान और माहौल मिले, यही सही पोषण है।
जी, कितना हमें विटामिन्स, मिनरल्स, कितने कार्बोहाइड्रेट, कितना प्रोटीन हमारे शरीर में और फैट, ये कितनी मात्रा, यानी इनका परसेंटेज क्या होना चाहिए हमारे शरीर में, हमारी बॉडी में?
बिल्कुल, इसका गणित भी है और इसका जो गणित है उसके अनुसार थोड़ा सा याद दिलाना चाहेंगे कि जैसे हमारे शरीर की संरचना है, वो हमारी शरीर की संरचना हमारी पृथ्वी, जिसको अपन माँ भी बोलते हैं, उसी से मेल खाती है।
जी। हाँ।
तो हमें लगभग वही सारी चीज़ें चाहिए जो हमारी पृथ्वी के पास है।
जी बिल्कुल।
तो अगर हम अब इसको डॉक्टरी भाषा में कहें तो हमारे शरीर में तकरीबन दो तिहाई हिस्सा पानी का होना चाहिए, जो तरल पदार्थ से हमें मिलता है और ख़ास करके पानी से मिलता है।
जी।
और बाकी का लगभग 15 से 20 परसेंट भाग प्रोटीन होना चाहिए और लगभग 10 से 15 परसेंट हमारे शरीर में फैट यानी कि वसा होना चाहिए और बाकी के खनिज लवण होने चाहिए।
जी।
इन सबको मिलाकर के हमारे शरीर को जो खनिज लवण और विटामिन और इन सबको मिलाकर के हमारा शरीर को जो भी पोषण मिलता है वो उपयुक्त होता है और जो हमें दिन भर एनर्जी और काम करने और न कि काम करने वाले मस्तिष्क भी हमारा उसी अनुपात में काम करेगा।
जी। डॉक्टर साहब, ऐसे कुछ सस्ते और सुलभ आहार होंगे जो गाँव में, खासतौर से ग्रामीण अंचल में जो हमारे थोड़े से साधन कम होते हैं, उनको कुछ बच्चों के लिए आप बता सकते हैं जो वो अगर लें, जो सस्ते भी हों और पोषक भी हों, तो हमें ज़रूर बताएँ।
अपना आप ग्रामीण लेवल तक लेके गए हैं तो मैं कोशिश करूँगा कि आप जन्म के समय से मैं बात करना चाहूँगा।
बिल्कुल।
दुनिया की हर माँ, ईश्वर उसको जब बच्चा पेट में आता है तब से उसके शरीर में पोषण, बच्चे को पोषण और माँ को पोषण मिलता रहे, इसकी पूरी व्यवस्था करता है। और इसी तारतम्य में जब बच्चा जन्म लेता है उसके ठीक लगभग पंद्रह दिन पहले से ही जन्म, चाहे वो प्री टर्म हो चाहे फुल टर्म, पंद्रह दिन पहले से ही प्रकृति उसको ये दूध देना शुरू कर देती है। बच्चे को अति आवश्यक है जन्म के समय उसको तुरंत माँ का दूध मिले, जिसको हम डॉक्टरी भाषा में कहते हैं कि किसी भी कारण बस, चाहे कारण जो भी हो, पर एक घंटे के अंदर उसको माँ का दूध मिलना चाहिए। या कोई ऐसी वजह है जो नहीं मिल पा रहा, वो और भी वजह हो सकती है, लेकिन अदरवाइज कोई भी वजह नहीं है तो सिर्फ माँ का दूध मिलना चाहिए।
जी।
उसके बाद में यही प्रक्रिया लगातार छः महीने से लेकर के दो साल तक चलती रहेगी। छः महीने तक बच्चे को माँ के दूध के अतिरिक्त कुछ भी देने की जरूरत नहीं होती है।
अभी कुछ स्टडीज़ ने बताया है कि कुछ बच्चों में या ज़्यादातर माओ में विटामिन डी की कमी है तो हम विटामिन डी को रिकमेंड करते हैं और छः महीने के बाद बच्चे को माँ के दूध के साथ साथ में घर का बना हुआ भोजन आ, मिलना चाहिए। और घर के बने भोजन में जो होता है वो माँ के दूध में जो बढ़ते बच्चे की कमी को पूरा करने के लिए एक गाइडलाइन तय की गई है छः महीने के बाद वाली।
जी।
लेकिन ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल इसलिए नहीं है कि अगर बच्चों को इतना दूध हो रहा है कि माँ के दूध से उसका बढ़िया वज़न बढ़ रहा है और वो कम मात्रा में खाता है तो कई माएँ हमारी विचलित हो जाती है कि बच्चा हमारा अच्छे से खाता नहीं है। तो जितना भी खा रहा है, जितनी उसकी कमी है उतना ही खाएगा, उससे ज़्यादा वो नहीं खाएगा। क्या खाना है? बहुत ही सिंपल सा इसका फॉर्मूला है कि जो खाना हम बचपन से खाते आ रहे हैं, वही खाना हम बच्चे को खिलाएँ। उसमें शामिल होता है जो खाना हम खा रहे हैं उसको पतला और सेमी लिक्विड, जिसको अपन अर्ध पतला बोल सकते हैं।
जी। हाँ, हाँ।
जो मेरी अभी तक का अनुभव उसके अनुसार मैं लोगों को बताता हूँ, हमेशा ही बात करता हूँ उस पर। बच्चे को सुबह उठ के माँ के दूध, सेकंड भोजन, दूध रोटी जो घर में हर जगह उपलब्ध है, तो बच्चे को दूध की, दूध में रोटी गला के दें। बस इसमें एक ही ध्यान रखना है कि दूध रोटी जब प्रिपेयर करें, बनाएं उसको, तो उसके आधे घंटे से बाद तक की दूध रोटी फिर नहीं दें, उसको डिस्कार्ड कर दें, अदरवाइज वो नुकसान कर सकती है।
जी, बहुत ही बढ़िया।
इसके अलावा फिर माँ का दूध, फिर दोपहर का समय हो जाता है तो बच्चे को दाल रोटी, दाल चावल, दलिया, खिचड़ी जो भी घर में बनाया हो, अलग से कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
फिर माँ का दूध शाम के टाइम, फिर दूध रोटी का समय आ जाता है, फिर माँ का दूध, फिर रात को खाने का समय आता है। तो बच्चे को लगभग चार से छः बार माँ का दूध, दूध रोटी के साथ साथ में घर का खाना और माँ का दूध पर्याप्त मात्रा में मिलता रहता है। मैं एक बात और बताना चाहूँगा यहाँ, जो बच्चे माँ का दूध पी रहे हैं, किसी भी कारणवश अगर वो बीमार भी हो जाते हैं तो लगभग हंड्रेड परसेंट, लगभग हंड्रेड परसेंट जोर दे के कह रहा हूँ, उनको ठीक होने की पूरी पूरी संभावना रहती है।
जी, डॉक्टर
अनटिल अनलेस बच्चे बहुत ज़्यादा ऐसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हो जाएं जिसका कि इलाज संभव नहीं है।
जी।
मैं सभी माओ को, सभी उनकी जो भी घर में हैं बड़े बुजुर्ग और जिनका खास करके घर में वो रह चलता है, अपनी सलाह वो ज़रूर इसको सलाह दें।
जी।
मैं यहाँ और एक बात कहूँगा कि हमारे भारतवर्ष में खास करके ग्रामीण अंचलों में जो हमारे कम कमाई वाले जो एरिया हैं, जिनको हम लोअर सोशियो इकोनॉमिक ग्रुप कहते हैं, वहाँ पर बहुत बुरा प्रचलन चालू हुआ है कि बच्चे को जैसे ही बच्चा स्टार्ट शुरू होता है कुछ खाने पीने की, माँ बाप उसको चाय चटाना शुरू करते हैं, दादा दादी चाय चटाना शुरू करते हैं, इसके बाद में फिर बिस्किट की आदत डालते हैं, टोस्ट की आदत डालते हैं।
जी।
ये मेरी नज़र में सबसे बुरा खाना है, इसको बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं दें। एक बहुत हर बच्चे में पाया गया है, कम से कम खास करके ग्रामीण इलाके से आ रहे हैं, कि दूध में चाय डाल के देते हैं, सब हम तो थोड़ी सी डालते हैं।
हाँ।
तो ये भी बिल्कुल ठीक वैसा ही है जैसे हम अपने शुद्ध पीने के पानी में कुछ भी डालेंगे तो वो बेकार हो जाता है।
जी।
दूध अमृत के समान है, उसमें कुछ भी घोलेंगे तो वो बेकार हो जाएगा, अच्छा नहीं रहेगा। जो बड़े बड़े विज्ञापन, बहुत सारे उसमें दावे जो रहते हैं, इस बहकावे में ना आए। कोई भी चीज़ शुरू करने के पहले कम से कम अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें और अगर संभव हो सको तो शिशु रोग विशेषज्ञ की सलाह लें।
ज़रूर
यही प्रक्रिया आगे चलते चलते बड़े लोगों के लिए भी मैं कहूँगा, खास करके टीन एज के बच्चे जो हमारे हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, उनका बहुत सारी चीज़ें खाने का मन करता है। मन हमारा स्वच्छंद है, जो वो सब चीज़ों को चाहता है, जो या तो विज्ञापन में आई या लोगों को देखते हैं। कुछ भी खाने के पहले, क्योंकि हमारा शरीर जो भी खाएँगे वो हमारे लिए ज़िंदगी भर साथ देगा, हमारे शरीर को बनाएगा। और तो इसलिए खाने के पहले एक बार सोचें, क्या ये मेरे लिए ज़रूरी है, और ज़रूरी है तो ये सही है कि गलत है।
बहुत ही उम्दा जानकारी दे रहे हैं डॉक्टर साहब आप। कई बार देखने में ये आता है कि बच्चे की आँखें धसी हुई हैं, बच्चे के बाल थोड़े से कमज़ोर लग रहे हैं, स्किन लटकी हुई है, उसमें खिंचाव है हल्का सा। तो डॉक्टर्स, एक्सपर्ट्स ये बताते हैं कि भाई इनमें मिनरल्स या विटामिन्स या खनिज लवण की कमी हो रही है। तो ऐसे कौन कौन से आहार हैं, पूरक आहार हैं पोषण के, जिनके लेने से अगर हम इन विटामिन्स और मिनरल्स की कमी दूर कर सकें तो बहुत बढ़िया रहे।
जैसा अभी बताया था कि लगभग जो पैंसठ फीसदी भाग रहता है, ऐसे ही हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट की ज़रूरत लगभग दो तिहाई जो हमारा भोजन का पार्ट है, दो तिहाई पार्ट है, इसमें मोटे अनाज मोटे अनाज और मोटे अनाजों से के मिश्रण से घर का बना हुआ खाना, जो अगर सबसे अच्छा कहूँ तो खिचड़ी, बिर्रा की रोटी, जिसमें हम दूध अगर डाल दें और साथ में गुड़ डाल दें और उसी में बच्चे की ज़रूरत के अनुसार, उसकी उम्र के अनुसार लगभग पाँच बूंद से लेकर के एक चम्मच घी तक उसको मिला दें, तो ये दुनिया का सबसे बढ़िया संतुलित और पूरक आहार बन जाता है माँ के दूध के साथ।
जी।
और सभी अन्न जो भी हमारे पास जितने अन्न उपलब्ध हैं उन सब में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स प्रचुर मात्रा में होता है।
जी।
फिर इसके बाद हमारा दूध, जिसका कि प्रोटीन उच्च क्वालिटी का होता है, हमारे अगर अपन इसको सिंपल भाषा में कहें तो चावल के प्रति सौ ग्राम में छः ग्राम प्रोटीन, हमारे गेहूँ में नौ से बारह, तो इसको बारह से बताते हैं, और हमारी सभी दालों में अठारह परसेंट, और जो हमारे चना दाल है और इसमें तकरीबन चौबीस परसेंट, और जो हमारा सोयाबीन है इसमें अड़तालीस प्रतिशत भाग होता है प्रोटीन का होता है।
जी। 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 अच्छा डॉक्टर साहब, मौसमी फलों का और जो सलाद होती है, इनका क्या महत्व है हमारे शरीर पे?
मौसमी फल प्रकृति से हमें सब कुछ मिल रहा है, तो प्रकृति को आप मौसम का ज़्यादा ज्ञान है हमसे, तो प्रकृति जिस मौसम में जो फल और जो सब्जियाँ ज़्यादा दे रही है उसको प्रचुर मात्रा में खाएँ, जिससे कि हमारे शरीर की इम्यून पावर, पाचन शक्ति और हमारी वृद्धि और विकास, इन सभी पे बहुत पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है।
जी। जी।
और इसकी एक और अच्छी खासियत ये होती है कि ये ताज़े होते हैं और इनका जो रखने से जो उसमें उसकी जो विटामिन प्रोटीन्स जो मिनरल्स की कमी आ जाती है वो उसमें नहीं आती है।
जी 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 जी।
तो ताज़ी फल हमारे यहाँ एक प्रचलन में है कि ये जो फल ज़्यादा आते हैं बच्चे ज़्यादा खाने लगते हैं, लेकिन घर वाले रोकते हैं कि इससे ये हो जाएगा, इससे हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता।
डॉक्टर साहब चलते चलते एक आखिरी सवाल और करना चाहेंगे कि कई बार गाँव में ये देखा गया है कि बच्चों को आहार सही दिया जा रहा है, वो आहार ज़्यादा भी खा रहे होते हैं, उनके हाथ और पैर कमज़ोर होते हैं, पेट फूला फूला दिखाई देता है, यानी पोषकता की उनमें कमी क्यों हो जाती है इन सब के बावजूद?
इन बच्चों में मुख्यतः हमारे यहाँ पर हाइजीन, जिसको अपन कहें कि संक्रमण से बचने की प्रक्रिया हमारे यहाँ बहुत अच्छी प्रचलन में नहीं है। यही वजह है कि बच्चे नंगे पैर घूमते रहते हैं, कुछ भी उठा के खाते रहते हैं। तीसरी बात ये कि हमारे घरों के आसपास ग्रामीण इलाके में जाएँ, मक्खियाँ खूब घूमती रहती हैं, जो कीड़ों की और कृमियों की और इसके साथ साथ में बहुत सारे बैक्टीरिया की वाहक होती हैं।
हाँ।
तो इनकी वजह से बच्चों के शरीर में कृमि भी आ जाते हैं और साथ में एक जो गंदा पानी पीने से हमारे शरीर में एक अमीबा नाम का प्रोटोजो आ जाता है। तो इन दोनों की वजह से बच्चे बार बार खाना खाते हैं और बार बार मोशन यानी कि टट्टी को जाते हैं, खाना खाते हैं टट्टी को जाते हैं।
जी।
तो इसकी वजह से जो भोजन बच्चे को मिलना चाहिए वो नहीं मिलता, कृमि खा जाते हैं या वो शरीर के बाहर निकल जाता है और बच्चे कुपोषित हो जाते हैं। इसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी होता है, इसको नॉर्मल ना समझें। और मेरे अंत में यही अपील है कि हमारा शरीर अन्न से ही बनता है और सबसे ज़्यादा ताकत होती है अन्न में, दूसरी ताकत होती है दूध में और तीसरी ताकत ज़्यादा उसमें होती है जो हमें खास करके उन हमें उन पेड़ पौधों से जो हमें फल सब्जियां मिलती हैं वो उसका इस्तेमाल करें। लेकिन खाने के पहले ज़रूर सोचें कि ये हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है, उतना खाएं। बाज़ार की चीज़ों के बारे में मैं सबसे यही कहूँगा कि हमारे मन पे कंट्रोल करें।
डॉक्टर साहब, बहुत ही बढ़िया जानकारी आपने दी और हमें विश्वास है कि हमारे ग्रामीण और शहरी बराबर से सभी श्रोताओं ने इस जानकारी का फायदा लिया होगा और आगे भविष्य में जो भी वो गलतियां करते थे, जैसे कि माँ का दूध ना पिलाकर बाहर का आहार दिलाना, चाय चटाना, ये छोटी छोटी सी गलतियां होती हैं जो हम जाने अनजाने में कर देते हैं। इन सभी गलतियों से अगर हम बचते हैं तो हम अपने आने वाले भविष्य यानी कि शिशुओं को, बच्चों को एक अच्छा स्वस्थ शरीर दे सकते हैं। डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमें बहुत ही अच्छी जानकारी दी, इसके लिए।